जीवें शरदह शतम हमारी संस्कृति में सब को सौ वर्सके स्वस्त जीवन की शुबकामनाई दी जाती हैं हम साथ एप्रिल को विश्व स्वास्त दिवस मनाएंगे आज पुरे विश्व में हेल्थ को लेकर भारतिय चिंतन चाहे वो योग हो या आहिरुवेद इसके प्रती रुजान बढ़ता जा रहा है अभी आपने देखा होगा कि पिछले ही सप्ता कतर में एक योग कारिकम का आयुजर किया गया इसमें 114 देशों के नागरीकों ने हिस्सा लेकर एक नया वर्ड रिकॉर्ड बना दिया इसी तरह से आयुजर इंडस्ट्री का बाजार भी लगातार बड़ा हो रहा है छे साथ पहले आयुजर से जुड़ी दवाईयों का बाजार 22,000 करोड रुपिय के आसपास का था आज आयुजर मैनुफेक्टरिंग इंडस्ट्री एक लाग 40,000 करोड रुपिय के आसपास पहुँच रही है यानि इस ख्षेत्र में संभावनाय लगातार बढ़ रही है स्टार्ट अप वर्ल में भी आयुजर आकर्षन का विशे बनता जा रहा है साथ क्यों हेल्थ सेक्टर के दूसरे स्टार्ट अप पर तो मैं पहले भी कई बार बात कर चुका हूँ लेकिन इस बार आयुजर श्टार्ट अप पर आपसे विशेश तोर पर बात करूँगा एक स्टार्ट अप है कपीवा इसके नाम में ही इसका मतलब छिपा है इसमें क का मतलब है कप पी का मतलब है पित और वा का मतलब है वाप यह स्टार्ट अप हमारी परंपराओं के मताबिक हेल्दी इटिंग हैबिट्स पर आधारीत है एक और स्टार्ट अप निरोग स्ट्रीट भी है आयुर्वेद हेल्थ केर इकोसिस्टिम में एक अनूठा कंसेप्ट है इसका टेक्नोलोजी डिवन प्लेट्फोर्म दुनिया भर के आयुर्वेदा डॉक्टर्स को सीधे लोगों से जोडता है पचास हजार से अधिक प्रेक्टिशनर्थ इससे जुड़े हुए हैं इसी तरह आत्रे इनोवेशन्स एक हेल्थ केर टेक्नोलोजी स्टार्ट अप है जो होलिस्टिक वेलनेस के ख्षितर में काम कर रहा है इक जोरियल ने नकेवल अस्वगंधा के उप्योग को लेकर जागरुपता फैलाई है बलकि टॉप क्वालिटी प्रोड़क्शन प्रोसेस पर भी बड़ी मात्रा में निवेश किया है क्योर वेदा ने जड़ी बुटियों के आधुनिक शोध और परंपरिक ज्ञान के संगम से होलिस्टिक लाइप के लिए डायेटरी सप्लिमेंट्स का निर्मार किया है साथियों अभी तो मैंने कुछ ही नाम गिनाए है ये लिस्ट बहुत लंबी है ये भारत के युवा उद्धमियों और भारत में बन रही नई संभावनाओं का पती है मेरा हेल्थ सेक्टर के स्टार्ट अप्स और विशेशकर आयू स्टार्ट अप्स से एक आगरह भी है आप ऑनलाइन जो भी पॉर्टल बनाते हैं जो भी कंटेंट क्रियेट करते हैं वो सयुक्त राष्ट्र द्वारा मन्यता प्राप्त सभी भाषाओं में भी बनाने का प्रयास करें दुनिया में बहुत सारे ऐसे देश हैं जा अंग्रेजी न इतनी बोली जाती हैं और ना ही इतनी समझी जाती हैं ऐसे देशों को भी ध्यान में रखकर अपनी जानकरी का प्रचार प्रसार करें मुझे विश्वास है भारत के आयू स्टार्ट अप्स बहतर क्वालिटी के प्रोडक्स के साथ जल्द ही दुनिया भर में च्छा जाएंगे